क्लास 6th Mathematics, Chapter, Knowing Out Numbers, Large Number in Practice यह topic स्टाट करते हैं ! इसमें आप देख रहें Large Number in Back. इसमें आप देखो हैं, । इसमें क्लुग क्या करेंगे ? बज़ों, बहुत सारे नमबर्स, उनकी units को चेक करेंगे , जो हमारी डेली लाइक में बहुत यू जाते हैं जैसे 1 cm लेंद की बात करें, unit of length 1 cm is equal to 10 mm, that is 10 mm, okay 1 m is equal to 100 cm 1 km is equal to 1000 m 1 m is equal to 100 cm it is equal to the 100 x 10 mm that is 1000 mm therefore, 1 km is equal to 1000 m 1000 m, it is equal to 1000 x 100 cm therefore, it is equal to 1 lakh cm in the same manner 1 km is equal to 1 lakh cm और अग इसको mm में convert करना हो, तो 10 से multiply कर देंगे और यह हो जाएगा 10 lakh mm, अब unit of mass की बात करें, तो 1 gram is equal to 1000 mg, that is mg, okay and 1 kg 1 kg is equal to 1000 g, 1 kg is equal to 1000 g, और इसको mm में convert करना हो, तो 1000 से multiply कर देंगे, that is 10 lakh mg, so keep in mind, words like centi, kilo, milli, these are common units for the length as well as mass as well as for the capacity, kilo is the largest, kilo is the largest, and it shows 1000 times greater, 1000 गुना, greater unit को यह शो करता है, यह समझ में आगे अच्छे से, तो जैसे 1 kg is equal to 1000 g, इसी तरह से milli smallest होता है, और यह भी 1000 शो करता है, बट चोटा होगा, that's it, 1 gram is equal to 1000 mg, और centi, cent का मतलब होता 100, आगे अगे कुछ capacities को देखते हैं, unit of capacities, 1 litre is equal to 1000 ml, 1 kg litre is equal to 1000 litres, है न, kilo हो गया, तो 1 kg litre is equal to 1000 litre, is equal to 1000 into 1000 ml, that is 10 lakh ml, अब कुछ solve example, बाद tub contains 120 litre of water, if 9700 ml of water drains out, how much water is left in the tub, कितना पानी रह जाएगा, 120 litre पानी पहले से है उसमें, और 9700 ml वाटर उसमें से निकल जाता है, तो solution कैसे लिखेंगे, पहले known quantity लिख लिख लिजिए, water in the bath tub is equal to 120 litre, अब इसको milliliter में convert कर लेंगे, तो यह हो जाएगा 120 into 1000 ml, यह हो जाएगा 1,020,000 ml, कितना पानी निकल गया, यह given है 9700 ml, तो कितना पानी टब में रहेगा, water left in the tub is equal to, 1,020,000 ml minus 9700 ml, it is equal to 1,10,300 ml, है न, ओके, So, 110 upon 300, तो कितना रहे गया, यह आपका answer हो गया, next question, गुपता book store, books को बेचता है 2,85,891 in the first week of the June, और उसी महीने में, दूसरे हपते में 4,768 रुपीज में बेचता है, तो कह रहा है कि दोनों को मिला करके, कितने रुपए की उसने books बेच दी, इसमें से कौन सी नंबर बढ़ी है, और दोना की बीच का difference कितना है, in which week was the sell greater and by how much, तो देख लेते हैं, sell in the first week, 2,85,891, sell in the second week, 4,768, total sell of the two weeks, तो उनों को प्लस कर दीजिए, और यह हो जाएगा 6,86,659, कौन बढ़ा है, obviously 4,768 बढ़ा है, जबकि 2,85,891 चोटा है, is it very very clear, difference कितना है, तो 4,768 में से माइनस कर देजिए, 285,891, difference हुजाएगा, 1,14,877, hence, the total sell for the two week, of the same month is, रुपीज 6,86,659, और दूसरे हपते का sell बढ़ा है, कितने, 1,14,877 रुपीज ज़्यादा बढ़ा है, अच्छे से मिला लेजे फिर से कौन्टिटीज को, फिर इसके बाद हम अगले वाले पर मूव करेंगे, अपने आंसर को अच्छे से मिलाइए, बेना किसी प्राब्लम के, जहां प्राब्लम है, तुरंत मुझे मैंसेच करिए, मैं आपको रिटर्न करूंगा, जो भी उसके अंसर होंगे, जो भी कन्फ्यूज न होंगे, ठीक है, अच्छे से प्लस कर लो बेटा, नो प्राब्लम्स, वेरी गूट, ठीक है, चले, अब हम लोग नेक्स वाले पर मूव करते हैं, नेक्स कॉस्चिन पर, तो प्रिया के घर और उसके स्कूल के दिस्टन्स एक किलोमेटर और आट सो पिछतर मीटर है, रोज वो दोनों तरफ जाती है, मतलब स्कूल जाती है, फिर आती है, और वो अगर हथते में 6 दिन आती जाती है, तो टोटल कितना डिस्टन्स कवर किया, तो एक तरफ जाने में 1 in 2000, प्लस 875 मेटर, that is, 1875 मेटर एक तरफ से जाने में, तो दोनों तरब से जाने में कितना होगा है, तो एक दिन में, distance covered by Priya in walking both ways in a day, it 1875 into 2, it is equal to 3750 meter, ये एक दिन की distance है, अब इसको 6 से multiply कर देंगे, तो 6 दिन की distance आ जाएगे, आंसर है 22,500 meter, आंसर मिला लेजिए, हम next पर move करते हैं, है ना, तो ये हो जाएगा 22 into 1000 into 500, 22 kilometer and 500 meter, ये उसने total distance cover की 6 दिन में, इसको अच्छे से मिला लेजिए अब, कहीं कोई confusion तो नहीं है, very good, चलिए, अब next question पर move करते हैं, next, जो example है, question is that, for making 16 shirts, 44 meter of the cloth is needed, solar shirt बराने में 44 meter cloth, 44 meter की cloth समय चाहिए, how much cloth is required for each shirt, हर shirt के लिए कितना चाहिए, तो इसमें हमको करना क्या होता है, 44 को 16 से divide करना चाहिए, खर, आई उसको अच्छे से समझते हैं, cloth required for 16 shirts is equal to 44 meter, अब इसको cm में convert कर लेते हैं, तो 44 into 100 is equal to 4400 cm, cloth required for the each shirt, it is 4400 divided by 16, that is 276 cm, it is equal to 2 into 100, ठीक है, into cm plus 75, मतलब कि 2 meter और 75 cm एक shirt बनाने के लिए हमें कपडा चाहिए, फिर से समझ लेजिए, अच्छे से देख लेजिए, 2 meter 75 cm, तो ये होगा examples, okay, thank you very much, जो भी confusion or not,